तो अब हम यह discuss करते हैं कि भी कब-कब एक lease को आप finance lease classify करेंगे Normally तो management ही आपको बता देगा कि भी यह finance lease है, finance लिया है हमने पर कभी-कभी management इसे चुपाने की भी कोशिश करता है तो India 17 आपको बताता है कि how will you determine कि किसी lease के अंदर finance element है या नहीं है तो सबसे पहला main crux score point जो है, वो है क्या risk and reward transfer हो गए है चेक कर लो कि asset से related risk and reward transfer हो गए है क्याने agreement में ऐसा point है कि asset में अगर कुछ भी खराब भी हुई तो आपको repair करना है asset अगर इस कदर खराब हो चुका है कि अब उसे use ही नहीं किया जा सकता तो जो losses lesser को होने वाले हैं याने आगे के future rents के वो भी पूरे lessy को bear करने पढ़ेंगे याने पूरे के पूरे risk उनके पास चले गए अगर उस asset को हम किसी और को sub lease कर सकते हैं at a higher rent तो भी lesser को उससे कोई लेना देना नहीं है ऐसा हो गया reward का transfer तो यह कुछ चोटी चोटी बाते हैं जो आम लोगों को बताते हैं कि हाँ हो सकता है कि इसमें finance lease हो तो auditor को बहुत carefully इन points को judge करना पड़ता है इंडे 17 ऐसे कुछ situations आप लोगों को बताता है कि ऐसे cases में तो आप समद लोगी finance lease होगा ही होगा risk and reward transfer होई चुका होगा जिसके अंदर में पहला point वो लोग आपको बताते हैं कि क्या end में ownership transfer हो रही है कि देखो कि lease का जब term खतम होगा तो free में ownership transfer हो जाएगी free में तब तो समझ में आता ही है यार पूरा पढ़की कि 100% यह operating lease है sorry finance lease है क्योंकि end में ownership transfer हो रही है ना यार ठीक है या फिर कभी-कभी इस point से बचने के लिए वो लोग end में एक amount लिख देते हैं कि इतने amount में सामने वाला खरीद सकता है auditor को ऐसे में check करना पड़ता है ऐसा मत बोल देना कि हर बार finance lease ही होगा अगर end में खरीदने का option है compulsion नहीं खरीदने का compulsion होगा तो finance lease option है कि end में auditor खरीद सकता लेसी lesser से वो asset को खरीद सकता है तो auditor को चेक करना पड़ेगा कि जो price उसके अंदर लिखा है वो fair value market value उस समय की रहेगी या नहीं रहेगी roughly उस समय की residual value उतनी आती है नहीं आती है तो आप management से ही obviously सम्मंगा होगे valuation वगेरे के charts and other things कि हमको यह अब बहुत सारी जगहों पे इस तरह की leases बहुत कॉमन होते हैं operating lease वाले part की बात करहा हूं जैसे क्या होता है बहुत सारी जो factories होती है उन्हें power का इंडिया में थोड़ा problem चलता ही है तो diesel based बहुत सारे plants है जो all over India चलते हैं यह CNG based अब क्या हुआ solar is the new energy form that everyone knows तो बहुत सारे लोग solar में इंवेस्ट करना चाते हैं पर यह investment चोटा मुटा investment नहीं है बड़ा investment तो what people do is बहुत सारे लोग यह business करते हैं कि जाते हैं तो तेरी factory में पूरा का पूरा solar panels हम लगा के देते हैं एक rate decide हो जाता है कि जितना भी electricity consume होगा per unit you will pay us तुम जितना electricity consume कर रहे हो per unit you will pay us और you have the option तुम चाहो तो हर साल की एक fair value determine कर लेता हैं यह fair value पे तुम चाहो तो इस asset को खरीच सकते हो अभी 10 साल का contract हो गया अभी पूरे के पूरे contract में basically वह जो पावर हो पूरा का पूरा एक ही बंदा consume कर रहा है सब कुछ है और उसके पास option है कि वह चाहे तो fair value पर purchase कर सकता है नहीं तो अपन पैनल्स निकाल के लेके चले जाएं क्या यह technically feasible है हमको देखना पड़ता है कि प बंदा चाहे तो लेके जा सकता है solar panel अपने मना कर दिया हो किसी और किया solar panel निकाल के दूसरी जाएं के लगा देगा तो बंदे का option भी है वो कर भी सकता है पास में उसने शायद किया भी होगा या पिर नया businessman है तो भी लग रहा है कि हार कर सकता है and we have the option to purchase at a fair value. ऐसे में मै finance lease नहीं बोलूँगा अरे क्यों बोलू फाइनांस लीज भली 10 साल का lease agreement होगा फिर भी finance lease बोलने का सवाल ही नहीं उठता वो सकता है asset की life 20 साल पॉइंट क्लियर है तक है तो ऐसे leases भी operating lease हो जाते है so lessy gas option है खरीदने का पर अगर option market price से बहुत ही कम price के उपर है market price से बहुत पर है तो auditor को doubt कर लेना चाहिए कि नहीं यार यह finance lease होगा क्योंकि वो जो differential amount है आज अपन recover कर रहे होंगे और सामने वाला आज अगर extra pay करने को तैयार है इसका मतलब कहीं ना कहीं एक financial transaction है rather than being a lease transaction lease is the major part of the asset being transferred major part of the economic life of the asset being transferred अब देखो जैसे car की अगर हम बात करें तो हमारे देश में जो motor vehicle act है उसके accordingly एक car की economic life 14 years होती है car 14 years चल सकती है नो suppose आपने एक car को लेके lease पे दे दिया of 10 years तो मैं बोल सकता हूं कि major economic life तो सामने वाला ही use कर ले रहा है asset की क्योंकि major economic life सामने वाला ही use कर ले रहा है मैं ऐसी leases को finance lease बोलूँगा मेरे लिए ऐसे leases finance lease होंगे ठीक है major economic life सामने वाला यूज कर रहा है यह हम judge कैसे करते हैं कि कि कितने point पे major होगा generally 90% और more generally तो जैसे यहां पर 10 divided by 14 कर रहा हूं तो करीब करीब 71% आ रहा है तो भी मैंने बोल दिया नहीं यह finance lease है क्यों क्योंकि almost दिख रहा है यार 14 years में से 10 years यूज कर रहा है अब ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है कहीं पर इतना परसेंटेज आना चाहिए ऐसा कहीं नहीं है बस सिप मेजर वर्ड यूज करते हैं कि 90% के उपर तो डिपेंस रम इंडस्री तो इंडस्री यहां पर आप बोल तो कि operating lease है तो भी मैं कुछ बोल नहीं सकता क्योंकि 71% ही है पर डिपेंड करता है कि 10 साल बात सामने वाला इस asset का क्या करने वाला है उसे में अपन तो बिद देंगे यह asset को आपन यूज नहीं करेंगे तो आपके लिए इस asset की economic life 10 years ही होगी ना आप अगर 10 साल ब अब इसमें सबसे बड़ी दिक्कत होती है land lease वी land lease पर दिया तो land की life unlimited होती है land की उपर जो building है उसकी life आप बोल सकते हो land की life कैसे बताऊगे land की life unlimited होती है तो इसमें finance lease हो सकता है क्या obviously no operating lease ही होगा कहीं ना कहीं वह operating lease ही होगा यहां तक कि समय में है सर अपनने एक example देखा था इंडेस to 999 years पे land lease पे लिया था इंडेस 16 999 years पे land lease पे लिया गया था और आपने उस पर depreciation चार्ज करवाय था जब आप land lease पे लेते हैं और उसकी life limited life होती है तो हम ऐसे में उस asset को यानि अगर आपको life पता है तो ऐसे में हम उस asset पे finance lease का concept लगा सकते है जैसे कि अगर आपको government से कोई जगे lease पे मिली है government से कोई जगे 50 साल की lease पे मिली है और normally सारे के सारे अपने जितने भी घर है जो भी है offices है जो भी है यह सब कुछ lease पे ही होते है government की lease होती है हर 10 साल में हमको renew करना पड़ता है 10 साल 15 साल 20 साल अलग अलग period रहता है अब सब्सक्राइब कोई government से अपने जगे 50 साल के लिए ली कितने साल के लिए 50 साल के लिए लीज पे 50 साल बाद government को लोटाना है सब लो नौन रिनियूबल क्लॉस है तो ऐसे में तो land with limited life हो गया अब अगर इस land को अपन किसी को रेंट पे देते हैं रेंट पे देते हैं तो वह finance लीज में आ सकता है अगर आपने major economic life सामय वाले को दे दिए सर यह तो सब लीज हो गया ना government से आप लीज पे ले रहे हो देको मैं आपको एक practical scenario बता रहा हूं basically हम purchase करते हैं government से पर होता हो लीज है क्योंकि उसका time period depends होता है कि इतने समय के लिए यह जगे आपको मिल रही है logic वो होता उसके पिछा और कुश्य है ठीक है at the inception of the lease present value of minimum lease payment is substantially equal to fair value of the asset present value of minimum lease payment there is a new term जो हम लोगो समझना है which is minimum lease payment और वो minimum lease payment की जो भी present value आ रही है वो present value अगर fair value के equivalent asset की तो भी हम बोलते रहे हैं कि finance lease है now what do you mean by minimum lease payment let's see अगर आप definitions का page खोलेंगे तो वहां पे हमने यह term minimum lease payment define करके रखा minimum lease payment भई इसमें क्या क्या आता है basically this is assured returns from lessee assured confirmed return from lessee या known as minimum lease payment ठीक है यानि अगर आपके पास किसी भी तरह का कोई confirmation है तो उसे minimum lease payment बोलते है lessee के point of view से उसने क्या obligation अपने उपर ले लिया है assured options नहीं assured और दूसरा lesser ने को assured क्या मिल रहा है so दोनों के point of view से अलग-अलग होता है from lessee's point of view amount guaranteed by the lessee rent जो guarantee करता है कि मैं pay करूंगा ही करूंगा और rent के अलावा कभी-कभी end में residual value भी guarantee करता है कि मैं इतना पैसा देके asset खरीद भी लोगा obligation ले लिया उसने उपने उपर तो इसको भी बोलेंगे हम लोग किये minimum lease payment का part है पर lesser के point of view से guaranteed value सिर्फ lesser की तरफ से नहीं देखते हैं third party की तरफ से भी देखते हैं जैसे कि end में asset को खरीदने का option lesser लेके बैठा है कि lesser चाहे तो lessee को वह asset बेच सकता है particular price पर लेट से एक लाक रुपए में बेच सकता है option लेके बैठा है lesser lesser के पास option लेसी के option नहीं खरीदने का lesser क्या option है वह चाहे तो lessee को बेच सकता है तो lessee is obliged to buy wordings पे ध्यान दीजेगा तो अगर lessee के ऊपर ऐसा कोई obligation है कि या उसको खरीद नहीं पड़ेगा and lesser क्या option है कि वह चाहे तो बेच सकता है तो उसने को लगता यार नहीं देड में तो बेच सकते हैं एक का आपने पास ग्रहक अल्रेडी बेठा है इसको आपन पूछ के देखते हैं इसको आपन पूछ के देखते हैं बोलते हैं option मेरी इच्छा देना होगा मैं दे दूंगा इसकी इच्छा होगी तो अपन ले लेंगे अपने को उतना कुछ काम होगा इसलिए अपने को लेना investment purpose के लिए नहीं रहा है तो अपन ने लेसर ने किसी third party के साथ भी option ले लिया कि मैं चाहूं तो तुम से यास तुम्ही ऐसेट बेच सकता हूं एक पर्टिकला प्राइस प इसकी बात कर रहे हैं एक बीस में बेचेंगे ना जितमें ज्यादा पैसा मिलेंगा उसको बेचेंगे तो अब यसी बात है आपको guarantee किसकी है एक की की एक बीस की guarantee में मैं residual value हमेशा एक बीस को को होगा तो डाट इस गिवन एक तो value guaranteed एक तो rental income प्लस residual value जो जिसने भी guarantee दिया whichever is higher जिसने भी आपको higher value assure किया है वो ठीक है इसका भी एक example देखेंगे हम लोग कि जैसे लैसी ने 5 lakh per annum का वो rent pay करने वाला है for the next 5 years plus 1 lakh end of 50 year पे वो car के देदेगा कोई भी car randomly ले लेता है और lesser के पास option है 1 lakh from lessie 2 lakh from third party 3 lakh expected वो expect कर रहे हैं तो अगर मैं mlp बोलू minimum lease payment from the point of view of lessie अभी lessie को कोई नहीं बताता कि उसने third party से भी agreement करके रखाया lesser ने third party से भी agreement करके रखाया lesser कभी नहीं बताएगा disclose नहीं करेगा तो lessie के लिए minimum lease payment में आता है rent of five lakhs for the next five years plus one lakh जो उसने अशौर किया है lesser के point of view से हो जाता है five lakh rupees जो से next five years guarantee मिली है plus two lakh जो से अशौर हुआ है three lakh नहीं लेंगे क्यों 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 वो दो और ये three का जो difference है एक लाकी आ रहा है वो unguaranteed residual value उसकी किसी ने guarantee नहीं दिया unguaranteed residual value अब यह finance lease है या नहीं इसके लिए हम लोग क्या जालते हैं हमेशा और फिर check करते हैं तो minimum lease payment के लिए it will be five lakh multiplied by let's say हम eight percent पे discount कर रहे है random figure nothing to write down आप लोगों के लिए क्योंकि हम लोग आगे इसके बहुत सारे questions करेंगे आपको समझ जाएगा अभी बस concept समझते जल जाए लिखना कुछ नहीं मैं 8% से एक बार इसका annuity factor निकाल लेता हूं randomly लाया मैंने 8% 3.9927 प्लस एक लाक रुपे जो end में मिलने वाला है 6805 तो यह हो जाएगा 20.644 लाक्स अब सपोज की asset की जो fair value है वो 21 लाक है asset की आज का बाजार भाव immediately purchase बाजार भाव 21 लाक है तो अगर मैं divide करके देखूं 20 जो मुझे मिल रहा है by 21 तो यह करीब करीब 98% आ रहा है so when present value of minimum lease payment is almost equivalent to fair value almost equivalent to fair value यह finance case हो जाएगा यहां auditor को doubt होई जाएगा कि यार 5 साल के अंदर सामने वाला इतना पैसा दे दे रहा है जितना आज के asset की fair value हो जाती है 5 साल में सामने वाला आपको इतना पैसा दे रहा है which is equivalent to the fair value of the asset today यह पक्का finance लीजी होगा ठीक है but if fair value is 30 lakhs तो 20.644 divided by 30 यह आता है 68.8% this is not equal to 90% तो यह हम बोल देंगे नहीं यार operating ने लीजी से सर 90% क्राइटेरिया दिया होगा इंडेस के अंदर नहीं इंडेस में ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं दिया इंडेस तो बोलता है almost equivalent हो तो हम लोग मानते की नहीं तो 90% तक की life या 90% तक की asset की value अगर recover हो रही है तो finance lease नहीं तो operating lease तो यह criteria हमने बना के रखे हैं हमारे understanding के लिए ठीक है चलिए इसके अलावा इसके अलावा और भी बताया गया है कि lease asset is of specialized nature भी बनाया है इस सामने वाले के लिए और तो कोई यूज नहीं कर सकता तो लॉजिकली finance lease ही होगा जब और कोई यूज नहीं कर सकता तो भली economic life नहीं cover होगी present value minimum lease payment नहीं और हो रहा होगा doesn't matter finance lease ही होगा क्योंकि और कोई यूज नहीं कर सकता नहीं और और भी कुछ criteria's है जिन से हम लोगों को लग सकता है जैसे कि lessee can cancel the lease एक लेसी ने cancel किया तो उसके जो losses है lesser को वह उसी को bear करने पड़ेंगे जैसे कि जब तक कि हम लोगों को नया rental वाला बंदा नहीं मिलता तुमको rent pay करते रहना पड़ेगा finance lease क्योंकि सारे के सारे risk फिर transfer हो चुकी है gain or loss from fluctuation in fair value of the accruise to lessee उस asset से related कोई भी fair value increase या decrease है वो सब कुछ lessee कोई चल जाएगी lessee has the ability to continue the lease at a lower than market rent वो चाहे तो renew कर सकता और वो भी market rent से कम में खरीद भी सकता है fair value कम में अगर नहीं है तो market rent अगर कम में अगर कर लेता है तो भी एक प्रकास से finance lease कहलाएगा जैसी चोटी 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 बाते हैं जो आपको समझना ज़रूरी है कि कब finance lease होता है terminologies हम लोग समझने की कोशिश कर रहे थे जिसमें हमने एक term देखा था minimum lease payment कि उससे related एक example है समझने के लिए नहीं इंप्रिसेट रेट का है सौरी एक्जामपल नंबर टू जो आपको बताता है कि इसमें से क्या क्या मिनिमम लीज है बता दीचे तो calculate the minimum lease for a limited who took an asset for five years lease तो जैसे कि lease का रेंट है 1000 per month तो definitely यह आपके lease minimum lease payment का part हुआ क्योंकि यह guarantee किया है contingent rent मतलब वो rent जो कोई event के होने पर मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा जैसे कोई sales target हो सकता है या फिर कोई particular locality के अंदर में fair market value इतनी उपर गई तो या नीचे है यानि some contingency तो जो हम चेक कर रहे है कि finance lease है या नहीं उसके लिए हम यह term minimum lease payment देखते है minimum lease payment लेते हैं समय हमने एक unguaranteed residual value देखा था पर अबर की residual end में lesser expect कर रहा है जादा पर actual में guarantee कम की है तो minimum lease payment में cost of service given by B अभी B क्या service दे रहा है उससे कोई लेना देना नहीं है asset का इसलिए वो नहीं लिया जाएगा वह एक अलग part है taxes to be reimburse by B अब आपको tax लग रहा है पर वो reimburse हो जाएगा B की तरफ से तो उसको lease का part मत मानिए residual value guaranteed यह तो लेना ही है fair value of the asset after five years 6000 तो तो फैर वाल्य गैरेंटी से 5000 किया also a limited as option to purchase at the end of fifth year for 2000 2000 रुपय में हो चाहे तो इस asset को खरीच सकता है अब आपक्या option है आप चाहें तो 2000 रुपय में को बाट दिया उन्होंने बोला एक एंड में जब asset की life खतम हो जाएगी पांच साल यूज करने के बाद में लेसी 5000 और देगा खरीद लेगा ऐसेट ऐसा नहीं बोला 5000 देगा एसेड भली उसको ना मिले यह उसने गैरेंटी दे और उसने बुला है कि पांच साल बाद मैं चाहूं तो 2000 रुपय में असेट को खरीद भी सकता हूं तो अभी सी बात है यह जो option है यह एक तरह से lessy के उपर obligation है तो he will consider this also and for lesser तो यह guaranteed है सामने वाले को 2000 में हो बेच सकता है तो इसलिए वो भी उसे consider करेगा So these are the amounts that you need to consider while calculating the to check whether it is a finance lease or not हमिन सब की present value निकालता हैást How many in every lease payment is not present value हम present value of minimum lease payment निकालता है है तो आपको कुछ तरिक기에 से समखना पढ़ेएं कुछ और terminology से commencement of lease inception of lease, so inception of lease is a date on which आपने lease agreement किया, अब उसी दिन lease चूरो हो जाएगा ऐसा नहीं होता ना, जैसे सपोज, CA बनने के बाद में आपको practice करना, आप मेरे पास आए, मेरे पास एक extra classroom थी, खाली पड़ी थी, आपने मुझे बुला कि सर आप मुझे हो जागे rent पे ओपर दे दो, मैं व क्लास मुझे मतलब यह जगे वापस है लोग है नहीं, कम से कम पांच साल के लिए, मैं पांच साल इसको यूज करूँगा, अपने ही बुला है यार, agreement रहना चाहिए, नहीं तो सामने वाला भाग गया बीच में, तो आपन क्या करेंगा, तो agreement हो गया, पर agreement होते से ही सामने क्लास रूम है यार, ओफिस के लाइक बनाना पड़ेगा, फ्लोरिंग वगेरे पूरी की पूरी चेंज करनी पड़ेगी, फिर उसके बाद में ऑफिस के अंदर में पूरा का पूरा जो arrangement है, वो पूरा का पूरा उस तरीके से करना पड़ेगा, कि यहां लगे यार, ओफिस धिरक खतम होगा और फिर रेंट शुरू होगा, तब थके रेंट फ्री भी रेंट भोलता है, अच्छेंट है एंदर में लाइसे दिन से लेड खें is made at the inception of the lease that is 31st March याने फिनांस लीज अपरेटिंग लीज हम 31st March को चेक करेंगे पर जो लीज की अकाउंटिंग है वो हम लोग 30 जून से ही शुरू करेंगे यह पूरा का पूरा लॉजिक और कॉंसेप्ट समझ में आया होगा finance lease related so we end this video over here and then will speak about the accounting aspect